कुवा मापन प्रणाली स्थापित करते समय उसमें सभी प्रकार के कुवें शामिल करने चाहिए जैसे की सिचाई में इस्तिमाल किये जाने वाले कुवें, पीने के पानी के कुवें, सामुहिक कुवें और ऐसे कुवें जो अभी इस्तिमाल में नहीं है निगरानी किये जाने वाले कुवों को इस तरह चुना जाना चाहिए कि वे अध्येन क्षेत्र के सभी हिस्सों का प्रतिनी दित्व करते हो हमें अपने मापन प्रणाली में शामिल हर एक कुवे को एक विशिष्ट कोड देने की आवशक्ता है कोड अत्यनत सरल होना चाहिए जैसे कि गाउं के नाम के अध्याक्षर और कुवे का नंबर अच्छी गुणवत्ता वाले रंग का उप्योग करें और अचल वस्तुओं पर जैसे कि कुवे की दिवार पर पंप हाउस या पास के किसी पेड़ पर कोड पेंट कर दे कुवे के पास एक जगा निश्चित कर ले वहाँ पर एक माब बिंदू का चैन करें जहां से कुवे के सभी आयमों को मापा जाएगा कुवे की निमनलखित जानकारी दर्ज करें अक्षाउंश रेखाउंश समुद्र तल से उंचाई कुवे का व्यास कुवे की गहराई कुवे के मालिक का नाम इस बात का ध्यान रखें कि कुवे के पानी का स्तर मापन करने से 48 गंटे पहले तक कुवे से पानी पंप द्वारा निकाला ना गया हो मापन टेप के सामने वाले हिस्से में एक साहुल को लगाएं जैसे की साहुल भारी होता है इसलिए यह आसानी से सीधे कुवे के अंदर जा सकता है और कुवे के जलस्तर को मापने में मदद करता है जैसे ही साहुल पानी में डूबेगा मीटर टेप पानी के सतह पर होगा और आप पानी के स्तर को सही ढंग से माप सकेंगे मापन बिंदू के यहां से आप अपनी टेप को धीरे धीरे अंदर छोड़िए जैसे ही टेप जलस्तर को छोएगा वहां रुकिए मापन बिंदू से जलस्तर की दूरी ना पिए इसी को कुए का जलस्तर कहा जाता है आपके द्वारा एकत्रित की गई जानकारी हर महिने एक रजिस्टर में दर्ज की जानी चाहिए इस रजिस्टर में दिनांक, कुए का विशिष्ट कोड, कुए का जलस्तर दर्ज करना ज़रूरी है झाल झाल